सुजानपुर शहर में बनने बाला टाउन हॉल बनने से पहले एक वार फिर से विवादों में आ गया है मतलब सुजानपुर शहर में बनने बाले टाउन हॉल की ड्रॉइंग को नगरपरशत सुजानपुर ने रिजर्ट कर दिया है लोक निर्मान विभाग दरा बनाई गई ड्रोइंग नगर परशत के मताविक सही नहीं बनी है ऐसे में अब इस ड्रोइंग को नए सिरे से बनाने के आदेश चारी के गए हैं बताते चलें के सुजानपुर शहर में टाउन हॉल का निर्मान होना है इसके लिए लोक निर्मान विभाग को नगर परशत सुजानपुर ने एक ड्रोइंग बना कर भेजी थी और इसमें टाउन हॉल कहां पर बनना है किस परकार से बनना है इसमें कितने कमरे होंगे कितने बाहन पार्किंग की पेवस्ता इसके दरातल पर रखी जाएगी इसके साथ था तमाम मूलबूत सुज़दाओं को लेकर एक पूरी ड्रोइंग बना कर लोक निर्मान विभाग को भेजी गई थी और कहा गया था कि इस ड्रोइंग को अप्रूबल करके आगामी कारवाई के लिए भीचा जाए उसमें ना तो बहान पार्किंग के सुवधा है ना ही अन्य मूलबूत सुवधाएं हैं ऐसे टाउन होल्ड की ड्रोइंग को नगर परशत ने पूरी तरह खारिज कर दिया है और कहा कि जो नगर परशत ने पहले ड्रोइंग बना कर भेजी थी उसी को ही फिर से अप्रूबल दिलाने के लिए भीजा जाए नगरपरशत अधिकारी की मानित और लोक निर्मान विभाग नी जो ड्रोइंग बना कर नगरपरशत को भेजी है वे पूरी तरह से अलग है जो नगर परशद ने ड्रोइंग बना कर अप्रूबल के लिए भेजी थी उसमें विभाग ने फिर बदल करके अपनी तरीके से बना कर भेजा है जिसे नगर परशद अध्यक्ष उपाध्यक्ष समस्त पारशदों ने पसंद ना करते हुए खारिज कर दिया है अब नए सिरे से ड्रोइंग जो पहले बना कर भेजी थी उसी को अप्रूबल देने के लिए विभाग को फिर से लिखा जा रहा है संबंदित प्रस्ताप डाल कर आगामे कारवाई करवाई जा रही है नगर परशद अधिकारी संजे कुमार की माने तो शेहर में टाउन होल का निर्मान हो प्रस्ताप परिशन है इसकी जो ड्राइंग आपी टेंटिटिव ड्राइंग जो पीज़ो ड्री विभाग द्वारा नगर परिशन को जी गए थी जो आज नगर परिशन के बैठक में रखी गई जिसके बिष्टी चर्चा हुई और उसमें ये प्रस्ताप पारित किया कि पीछे प्रस्तावना दिढ लोक निर्मान विभाग उसका नूरूप है ट्राइंग तब ही को मानने होगी है इस संधर्म में अ बुस्ताप हुरत कि निर्मान के गो Kinous